Hey guys welcome to my channel और बताइए कैसे हैं आप लोग। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो, आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है TeenageSkincareroutine. So teenage की जो स्किन होती है वो काफ़ी सेंसिटिव होती है, वो ज़्यादा केमिकल वाले प्रोडक्ट यूज़ नहीं कर सकते हैं। सो टीनेज को काफ़ी mild chemical free product use करने चाहिए। सो आज की वीडियो में आपको कुछ रेडीमेड प्रोडक्ट्स एंड कुछ डी आई वाईज बताने वाली हूँ जो कि टीनेजर्स के लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे। सो, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और अगर वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रहे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो उसका फर्स्ट स्टेप आता है, आ, आपको इनफ वाटर लेना है। अगर आप अच्छे से पानी नहीं पियेंगे तो आपकी स्किन हाइड्रेट नहीं रहेगी, स्किन हाइड्रेट नहीं रहेगी तो आपकी फेस पे एक जो नेचुरल ग्लो रहता है वो नहीं रहेगा। तो फर्स्ट स्टेप है आपको अच्छे से इनफ वाटर इनटेक रखना है अपना। आपको at least seven to ten glass of water every day पीना ही है। सो इससे आपकी स्किन अच्छे से हाइड्रेट रहेगी और आपकी बॉडी भी डिटॉक्सीफाई रहेगी। सो आपको ये कभी भी स्किप नहीं करना। अपनी डाइट में वाटर इंटेक अच्छा रखें। एंड अगर आपको अपनी स्किन पे एक अच्छा ग्लो चाहिए सो आप मॉर्निंग में वार्म वाटर लेना शुरू कर दो। उससे क्या होगा, आपके जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं बॉडी के वो रिलीज़ हो जाते हैं और नेचुरली आपकी स्किन पे ग्लो आता है। सो, चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप है हमारा क्लेंजिंग। क्लेंजिंग के लिए हमें यूज़ करना है फेस वॉश। मैं यूज़ करती हूँ ये नेचर्स का पपाया फेस वॉश। सो मुझे ये काफ़ी सूट करता है। मैंने गुड वाइब्स के भी यूज़ करे हैं, मैंने लोटस के यूज़ करा है फेस वॉश, बट बायोटिक का भी करा है, बट मुझे वो ज़्यादा सूट नहीं करते, तो इसलिए मैं ये नेचर का मुझे सूट करता है, सो मैं इसी को यूज़ करती हूँ। और अगर आपको D I Y face wash चाहिए और आपको रेडीमेड वाला यूज़ नहीं करना है तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना, अपने पाम पे one tablespoon gram gram flour लेना है, यानी कि बेसन, उसमें थोड़ा सा वाटर मिक्स करके अच्छे से अपने फेस को उससे वॉश कर लेना है। वो भी काफ़ी अच्छा डी आई वाई रहेगा। सो द नेक्स्ट स्टेप आता है हमारे फेस को स्क्रब करना। आपको स्क्रब रोज़ नहीं करना है, वीक में आपको दो बार, मैक्सिमम थ्री बार, इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है स्क्रब, ओवर एक्सफोलिएशन नहीं करना है। सो स्क्रब के लिए मैं यूज़ करती हूँ एवरीथ का वॉलनट स्क्रब। ये बहुत अच्छा स्क्रब है गाइस, मुझे बहुत सूट करता है क्योंकि इसके जो ग्रैनुअल्स हैं वो काफ़ी सॉफ्ट है और स्किन पे बिल्कुल भी हार्श नहीं है। सो अच्छे से बहुत माइल्ड है इसके ग्रैनुअल्स, तो अच्छे से फेस को स्क्रब कर देते हैं और बिल्कुल भी हार्श नहीं रहते स्किन पे। सो मैं ये यूज़ करती हूँ, बट मैं ज़्यादातर डी आई वाई यूज़ करती हूँ। सो मैं आपको बताती हूँ कि वो मैं कैसे बनाती हूँ। मैं ले रही हूँ ये one tablespoon rolled oats. Oats skin के लिए बहुत अच्छे होते हैं, काफ़ी माइल्ड होते हैं, स्किन पे बिल्कुल भी हार्श नहीं रहते, अच्छे से फेस को एक्सफोलिएट कर देते। देन मैं उसके अंदर ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा पानी ताकि वो एक अच्छी सी स्क्रब वाली कंसिस्टेंसी में आ जाए।
अच्छे से इसको मिक्स करना है। देन ये ऑप्शनल है, मैंने ये शुगर लिए, मैं शुगर को मैंने मिक्सी में पीस के अच्छे से इसको पाउडर बना के रख दिया। अगर आपको शुगर सूट नहीं करती तो आप बिल्कुल इसको स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं इसमें थोड़ी सी शुगर वो कर लूँगी, डाल लूँगी स्क्रब में। और आप इसको स्टोर कर भी रख सकते हो। ये काफ़ी वैसे सबको सूट नहीं करती, बट आप ट्राई कर लेना, अगर आपको सूट करती है तभी आप यूज़ करिएगा। एक बार पेस्ट टेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा किसी भी चीज़ को यूज़ करने से पहले। तो मैं इसमें थोड़ा सा शुगर मिलाकर अच्छे से अपनी स्किन को स्क्रब कर लूँगी। और मैंने ओट्स के बेनिफिट्स अटैच कर दिए, आप लोग देख सकते हैं हमारी स्किन पे कितना, हम स्किन के लिए कितना अच्छा रहता है और ये इतना सॉफ्ट रहता है गाइस। आप आप एक बार ट्राई करिएगा तब आपको पता चलेगा, इतना बेबी सॉफ्ट स्किन लगती है ये वाला स्क्रब यूज़ करने के बाद, क्योंकि स्किन में बहुत माइल्ड रहता है ओट्स और बहुत जेंटली आपकी स्किन को स्क्रब करता है। सो टीनेजर्स के लिए तो एक बहुत अच्छा स्क्रब है, क्योंकि उनकी स्किन ऑलरेडी बहुत सेंसिटिव होती है, सो वो ज़्यादा हार्श प्रोडक्ट यूज़ नहीं कर सकते। इसलिए आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, then you see the results. अच्छे से मैं इसको स्क्रब कर रही हूँ। मैं स्क्रब करने के दो मिनट तक मैं इसको ऐसे ही रहने देती हूँ अपने फेस पे। आप डायरेक्टली भी वॉश कर सकते हैं, बट मैं दो मिनट तक इसको ऐसे रहने दूँगी। दो मिनट होने के बाद मैं अपना फेस वॉश कर लेती हूँ और आप देख सकते हैं फेस वॉश करती कितना अच्छा सा एक ग्लो सा स्किन पे आ गया है, आ गया है। और स्किन इतना बेबी सॉफ्ट लग रही है गाइस, आपको बता नहीं सकती। अच्छे से अपनी स्किन को पैड ड्राई कर लेना है। पैड ड्राई करने के बाद नेक्स्ट स्टेप आता है हमारा फेस पैक का। तो फेस पैक के लिए मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ ये लोटस का क्ले वाइट फेस पैक। ये बहुत अच्छा फेस पैक से फेस पैक है गाइस। ये स्किन को डिटॉक्स रखता है, क्लीन रखता है, पोर्स को भी क्लीन रखता है। आप ये यूज़ कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा है। मेरा all time favourite face pack है ये। देन आप यूज़ कर सकते हैं ये हिमालय का केसर वाला फेस पैक, ये भी काफ़ी अच्छा है। हिमालय केसर ग्लो फेस पैक, तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। एंड दोनों में से आप जो आपको ज़्यादा कन्वीनियंट लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपको डी आई वाई यूज़ करना है तो डी आई वाई के लिए हम हमें चाहिए राइस पाउडर। इस, इसको भी मैंने मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर और एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लिया है। और जब भी हमें यूज़ करना होता है तो मैं यूज़ कर लेती हूँ। ये काफ़ी कन्वीनियंट रहता है। तो हमें चाहिए वन टेबल स्पून के करीब राइस पाउडर। इसको अच्छे से फाइनली हमें पेस्ट करना है, ज़्यादा मोटे ग्रेनुअल्स नहीं रहना चाहिए वरना वो स्किन पे ज़्यादा हार्श हो जाएंगे। देन मैं ले रही हूँ ये half a teaspoon, one teaspoon के करीब chandan powder and a pinch of turmeric. Then इसमें वाटर मिक्स करके अच्छा सा फेस पैक दिस can ये कुछ इस टाइप की कंसिस्टेंसी में बन जाएगा। And the smell was really amazing guys because of sandalwood powder.
आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी। इसको मैं अच्छे से अपनी स्किन पे अप्लाई कर लूँगी और सारी चीज़ों के बेनिफिट्स आप देख सकते हैं, मैंने अटैच कर दिया, आप लोग देख लीजिए ये सब चीज़ें हमारी स्किन पे कितनी जेंटल हैं और स्किन के लिए कितनी बेनिफिशियल है। अच्छे से मैं अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। और गाइस अगर आपको अपने स्किन को नेचुरली हेल्दी रखना है तो आप अपनी स्किन में प्रोटीन रिच फूड ज़रूर ऐड करें, प्रोटीन रिच डाइट लें, अच्छी स्पिनच ऐड करिए अपनी डाइट में। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप चिकन एंड बॉइल्ड एग्स, तो ये सब आपकी स्किन के लिए काफ़ी अच्छे हैं, प्रोटीन रिच हैं। सो मैं इसको अच्छे से ड्राई होने दूँगी ट्वेंटी मिनट्स के लिए अपने फेस पे। Then हम अपने फेस को वॉश करेंगे। ट्वेंटी मिनट हो चुके हैं, मेरा फेस पैक अच्छे से ड्राई हो गया है। तो अब मैं अपने फेस को वॉश कर लेती हूँ। वाओ गाइस, मैं आपको फील करा सकती हूँ मेरी स्किन इस टाइम इतनी ज़्यादा सॉफ्ट हो रही है ना, एंड बिल्कुल भी हार्श नहीं लग रही, इतनी सॉफ्ट। आप देख सकते हैं मेरे थोड़े थोड़े ब्लैक हेड्स है वो भी इतने क्लीन लग रहे हैं क्योंकि हमारे पोर्स साफ़ हो गए हैं। ये बहुत अच्छा, आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखें, you can you will love it. Then इस टाइम पोन अब हम टोनर यूज़ करेंगे। टोनर के लिए मैं इसका ये गुड वाइब्स का ग्रीन टी टोनर, ये पैराबिन फ्री है, सल्फेट फ्री है, अल्कोहल फ्री है। सो मुझे ये प्रोडक्ट बहुत पसंद है, मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, एटलीस्ट मुझे दो साल हो गए हैं इसे यूज़ करते हुए। सो ये मेरा फेवरेट टोनर है। बट अगर आपको डी आई वाई टोनर चाहिए तो आप सिंपली रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी एक बहुत अच्छी टोनर की तरह वर्क करता है। मैं इसको अच्छे से अपने फेस से अप्लाई कर लूँगी, स्किन के अंदर टैप कर लेंगे। Then for moisturiser मैं यूज़ करती हूँ एलोवेरा जेल। ये मैं नेचर्स का यूज़ कर रही हूँ, प्लांट बेस्ड भी यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे कोई वो सूट नहीं करता है। सो मैं इसी को यूज़ कर रही हूँ नेचर्स की एलोवेरा जेल को एज अ मॉइस्चराइज़र, और ये मेरी स्किन पे बहुत अच्छा वर्क करता है और काफ़ी माइल्ड रहता है। सो TEENAGER के लिए काफ़ी अच्छा है ये। अच्छे से अपनी स्किन पे मसाज कर लेंगे। Then अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं इसको हिमालय का लिप बाम, ये भी काफ़ी अच्छा लिप बाम है। So that's it for the video guys. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना।